सो, क्या लगा था वापस नहीं आएंगे? अरे डेफिनेटली आएंगे। तो जैसे कि आप सबको पता है कि हमने अपना पूरा घर जो है कंप्लीट कर लिया है, लेकिन अभी भी इसकी फ्लोरिंग पेंडिंग है, जिसके लिए मुझे एक स्पेशल ब्लॉक्स चाहिए जो कि मुझे ओशन के आसपास मिलेंगे, क्योंकि इसकी फ्लोरिंग जो है वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है। इसके साथ मैंने अटैच्ड जो यहाँ पे एक स्टोरेज रूम बनाया था, इसकी भी फ्लोरिंग अभी तक पेंडिंग है। हमने अभी तक इसकी फ्लोरिंग कंप्लीट नहीं कर पाए, क्योंकि ये वाले ब्लॉक जो है प्रिज्मरीन ब्लॉक्स, ये मिलेंगे हमें ओशन में, जो कि यहाँ से है चार हज़ार ब्लॉक्स दूर, मतलब बहुत ज़्यादा दूर जाना पड़ेगा। लेकिन अभी के लिए सबसे पहले मुझे I think day करना पड़ेगा, क्योंकि नाइट में जो है काम करना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है, क्योंकि क्रीपर के साथ साथ जो स्केलेटन है ये बहुत डेंजरस होता है चुका है, और स्केलेटन वगैरह ज़ॉम्बी वगैरह मरने लग गए हैं। बट मुझे काफ़ी दूर है, मुझे मैनस में जाना है एक्चुअली, और अभी जो मैं हूँ इस तरफ चलूँगा तो मैनस में काफ़ी लेट पहुँचूँगा, मुझे लगता है ऐसे ही जाना पड़ेगा। फटाफट से ना अपने बेस से कुछ एंडर पर्ल लेके आते हैं, और ये डर्ट वगैरह जो इनको फेंक देती है। और मेरे पास ट्राइडेंट है, खाना भी थोड़ा बहुत है, इतने से काम चल जाएगा। बाकी खाना मुझे यहाँ से मिल जाएगा, मेरे बेस पे भी है, और यहाँ पे मेरा ओपी फार्म जो है यहाँ से भी मिल जाएगा। यहाँ से बहुत सारे एंडर पर्ल लेके चलते हैं। ये मेरा सीक्रेट हाउस तो नहीं है, बट स्टोरेज हाउस है जो मैंने बिगनिंग में बनाया था, और ढेर सारे एंडर पर्ल यहाँ पे मिल जाएंगे। ये देखो, I think इतने सारे नहीं चाहिए, बट चलो कोई नहीं, इतने भी काफ़ी है। यहाँ से मुझे जाना है, बहुत दूर जाना है भाई। और किसी ने बीकन अभी इस पर लगाया नहीं, बट हाँ जगह बना के रखी हुई है। आ, भाई ऐसे तो बहुत टाइम लगने वाला है, बट कोई नहीं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। एक दो स्टैक एंडरपर्ल तो मैं यूज़ कर चुका हूँ। और यहाँ पे किसी का बेस मुझे लग रहा है पानी के पास है। चलो चल के देखते हैं कि किसका बेस है। वैसे बेस काफ़ी तगड़ा बना के रखा है, सारी चीज़ें हैं इसमें, एक फार्म भी है। और ये कौन सा फार्म है भाई? वो आयरन फार्म बनाने की कोशिश कर रहा है, फिर कुछ और। नहीं नहीं, वो तो कैरेट फार्म है, विलेजर लगाने की कोशिश कर रहा है वहाँ पे। ये कौन सा फार्म है? अरे चल के देखते हैं पास से, कुछ मस्त लग रहा है मुझे, क्योंकि एंडरपर्ल फेंक के भी पता चल जाएगा और स्टिक से भी पता चल जाएगा कि किसका बेस है। थोड़ा सा आगे भी चलेंगे तो मज़ा आ जाएगा। ये है सी पी एस गेमिंग का, और ये किसका है? ये भी टोर्नाडो का है। मतलब ये दोनों टीममेट्स लग रहे हैं मुझे, क्योंकि इतना करीब से इतना पास में बना सकते हैं तभी जब आप टीममेट्स हो सकते हो, एक ही क्लान के बंदे हैं। तो चल के उधर भी देखते हैं कि ये किसका है। ये है आर्यन प्लेज वाई टी, मतलब ये भी इन्हीं का टीममेट है। और ये किसका है? ये किसी का नहीं है।
अभी विलेजर इनविजिबल है क्या? अच्छा इसके नीचे है, ओके। मेरे को ना यहाँ से निकलना पड़ेगा, बहुत दूर जाना है, कम से कम चार हज़ार ब्लॉक्स अभी और जाना पड़ेगा। सामने मुझे क्रीपर फार्म लग रहा है, थोड़ा बहुत ना चोरी करते हैं इसमें से, बहुत सारी गन पाउडर उठा के लेके भाग जाते हैं यहाँ से। किसी को क्या पता चलेगा कि किसने चोरी करी है यहाँ में। भाई मस्त लग रहा है। कितने फ्लोर्स है इसके? बहुत ज़्यादा फ्लोर्स है भाई। मुझे पता भी नहीं था कि हमारे सर्वर में ऐसे ऐसे नमूने बना के रखे हुए हैं, किसी को पता भी नहीं चल जाएगा अगर हम ये यहाँ से थोड़ी बहुत उठा के लेके जाएंगे। अरे दिशीत का है भाई, इसमें परमिशन ही नहीं है लॉल। पहले परमिशन लाना पड़ेगा, उसके बाद इसको यूज़ कर सकते हैं। बट भाई काफ़ी तकड़ा बना के रखा हुआ है, मतलब बहुत ज़्यादा इसमें से गन पाउडर निकलते होंगे। पाँच हज़ार ब्लॉक दूर हूँ, लेकिन मेरे पास एक मस्त आइडिया है, क्योंकि मेरे पास रेप्टाइल है तो मैं उड़ के भी जा सकता हूँ। बस ऊपर देखना है मुझे, और मैं मर भी सकता हूँ। वैसे मेरे पास टोटम है, मैं मर नहीं जाऊँगा। चलो ऐसे चल के जाएंगे तो बहुत जल्दी पहुँच जाएंगे। अभी मैं मैनस में अब स्टार्ट हो चुका है मेरा ट्रैवल, और मुझे यहाँ से काफ़ी दूर जाना पड़ेगा, ऐसे करके उड़ के जाएंगे। सो फाइनली मैं यहाँ पे पहुँच गया हूँ जहाँ पे गार्डन फार्म था, और किसका था ये मुझे एग्जैक्टली पता नहीं, मोरोपीज़ का है शायद, ओके मोहित का है। तो यहाँ से मुझे आई थिंक मिल जाएगा, नहीं मिलेगा क्योंकि परमिशन नहीं है मेरे पास। मुझे बहुत सारे खुद मार्क से लेना पड़ेगा भाई, और बहुत कम मिल रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा चाहिए मुझे, और मेरे पास ट्रस्ट भी नहीं है, तो मुझे खुद इनको मार के इनसे लेना पड़ेगा या फिर यहाँ पे रहना पड़ेगा ताकि सारी चीज़ें मेरे पास आ जाए। मुझे चेक करना पड़ेगा कि क्लेम कहाँ तक होगा, या फिर मुझे यहाँ से इनको मारना पड़ेगा तो ही मुझे मिलेगा। मुझे फिशेस भी मिल रहे हैं जिनका कोई यूज़ नहीं क्योंकि रॉ कॉड है। वैसे कैट्स को कैच करने में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, लेकिन मुझे ये दोनों चीज़ें चाहिए जो बहुत कम मिलेंगी। चेस्ट्स में वैसे बहुत ज़्यादा होगा, बट प्रॉब्लम ये है कि हमारे पे एक्सेस नहीं है, तो एक्सेस लाने के लिए पहले उनको ऑनलाइन रहना पड़ेगा, तब जाके हमें एक्सेस मिलेगा। लेकिन मैटर ये है कि हम इनको खुद मार के, एक तो हमें एक्सपी भी मिलेगा। लेवल ट्वेंटी से देखो हमारा लेवल फोर्टी फोर हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ये है। आ, कितने बन जाते हैं? सबसे पहले प्रिज्मरीन बनाते हैं। प्रिज्मरीन कितने बन जाएंगे? क्योंकि ये वाले ब्लॉक्स बनाने थे हमें। थर्टी फाइव बन चुके हैं। और मुझे ना वो लाइट भी चाहिए, एक लाइट कलर का ब्लॉक भी बनता है इससे।
ओशन करके कुछ है बट मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। चलो रुको देखते हैं कि क्या बनता है वो। सबसे पहले ना दो चार मार के आते हैं। बहुत लैग होता है जब इनको हम मारते हैं या फिर टाइम ले, वैसे टाइम लगता है इनको मारने में, और सारी चीज़ें मुझे यहाँ से नहीं मिल रही। कुछ चीज़ें उस तरफ जा रही है, कुछ यहाँ से आ रही है। फटाफट से बनाते हैं एक लाइट। अरे कुछ तो था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। डायरेक्टली ब्लॉक्स में चेक करते हैं, शायद मिल जाएगा यहाँ से। ओ ये रहा सी लैंटर्न। अरे मेरे को सी लैंटर्न बहुत सारे बनाने थे, लॉल। चलो अंदर चल के देखते हैं कि कितना हम मिलेगा। और राइट, तो कंप्लीट हो चुके हैं मेरे ब्लॉक्स। जितने भी मुझे ब्लॉक्स चाहिए सारे के सारे ब्लॉक्स मिल चुके हैं। इस बीच हमारी लेवल अगर आप चेक करो तो 99 लेवल हो चुकी है हमारी। मतलब इतने ज़्यादा गार्डियंस मारने पड़े कि लेवल तो 100 के पार हो ही जाती, बट कोई बंदा नज़र में चला गया जिसकी वजह से हम लेवल 100 नहीं कर पाए। बट एटलीस्ट हमें ब्लॉक्स बहुत सारे मिल चुके हैं। एक आध चेस्ट वहाँ पे भी रखा हुआ है उस वाले घर में भी। और राइट, तो कंप्लीट हो चुके हैं मेरे ब्लॉक्स। जितने भी मुझे ब्लॉक्स चाहिए सारे के सारे ब्लॉक्स मिल चुके हैं। इस बीच हमारी लेवल अगर आप चेक करो तो 99 लेवल हो चुकी है हमारी। मतलब इतने ज़्यादा गार्डियंस मारने पड़े कि लेवल तो 100 के पार हो ही जाती, बट कोई बंदा नज़र में चला गया जिसकी वजह से हम लेवल 100 नहीं कर पाए। बट एटलीस्ट हमें ब्लॉक्स बहुत सारे मिल चुके हैं। एक आध चेस्ट वहाँ पे भी रखा हुआ है उस वाले घर में भी। बट हमारा काम हो चुका है। हम फटाफट से ना ये वाली जगह जो है फिल कर लेते हैं। सबसे पहले नीचे वाली जगह फिल कर लेते हैं जहाँ पे हमने बीच में छोड़ा था अपना सारा काम, और यहाँ से स्टार्ट करना है हमें। फटाफट से ब्लॉक्स लगा लेते हैं। जितने भी ब्लॉक्स लगेंगे हमारे पास मोर देन इनफ है, जितने भी चाहिए सबके सब है। ये गलत लगा हुआ इसको वापस तोड़ेंगे। ओ यहाँ पे ना काम धीरे से करना पड़ेगा क्योंकि हेस्ट टूल लगा है जिसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है नॉर्मल से। सबसे पहले ये टूटेगा, एक दो तीन चार, ये गलत टूटा है, और दो ब्लॉक यहाँ से भी। ओके, अब दो ब्लॉक यहाँ से छोड़ के यहाँ पे, यहाँ पे सही है, फिर यहाँ पे और यहाँ पे। या स्पीड बहुत ज़्यादा है। ओके, अब मुझे ये वाले ब्लॉक्स प्लेस करने हैं ऐसे। मुझे पता था कि इसका लुक बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और बॉर्डर ना इसका मुझे ब्लैक लगाना चाहिए। ये वाला बॉर्डर अगर मैं ब्लैक कर दूँ तो अच्छा लगेगा क्या? बट उसके लिए मुझे ब्लैक स्टोन चाहिए और वो मेरे पास नहीं है, मैंने किसी को दे दिए थे। ये ऊपर वाले ब्लॉक्स लगाने चाहिए मुझे, ऊपर वाले।
अब ये मस्त सा लग रहा है। बीच बीच में मुझे आई थिंक बीच में भी लगाना पड़ेगा ताकि टॉर्चेस का ये वाला जुगाड़ भी काम करे। और यहाँ पे एक लगेगा और यहाँ पे एक, अब सही लग रहा है। ये वाला बाद में ये वाली फ्लोरिंग मुझे चेंज करनी है, बाद में क्या अभी चेंज करनी है। और ऐसे लगाएंगे और ऐसे सेट करेंगे हम। ये देखो one two three four five and six, one two, एक तो ना मुझे ये कंप्लीट करना पड़ेगा। बॉर्डर जो इसका रहेगा ना ये सेम ही रहेगा, ये मैं चेंज नहीं करने वाला। चलो अपना घर तो कंप्लीट हो चुका है, इसकी फ्लोरिंग कंप्लीट हो चुकी है, जो चेस्ट रूम है उसकी भी फ्लोरिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब मैंने यहाँ पे एक आर्मर लगाया था, इसको चोरी ना करे इसलिए मैंने इसको ग्लास से कवर कर दिया था। अभी ये मस्त लग रहा है क्योंकि मैंने डायमंड का आर्मर पहना हुआ है और मेरा नेदराइट का आर्मर इधर रहेगा। बट ये मैं इसको स्वॉर्ड भी देना चाहता था बट ये होल्ड नहीं कर रहा। बट ये बिल्कुल गंदा लग रहा है, इसको मुझे हटाना पड़ेगा, जिसके लिए मुझे कुछ बकेट्स चाहिए और बकेट्स मुझे लग रहा है वहाँ पे होंगे बहुत सारे। फटाफट से ना उधर चल के देख लेते हैं कि यहाँ पे बकेट्स कितने हैं। बकेट्स तो सिर्फ चार है और ये यहीं पे रख देते हैं अब सारी चीज़ें जितनी भी एक्स्ट्रा है। और ये मुझे वापस लगाना है बुक शेल्फ और एन्चेंटिंग टेबल जहाँ से मैंने लिया था वहीं पे वापस लगा देंगे। यहाँ से मुझे थोड़ा सा आयरन चाहिए और कुछ गिलासेस है मेरे पास, बाकी ये गिलासेस मुझे और बनाने हैं और वहाँ पे क्राफ्टिंग टेबल भी है। फटाफट से कुछ ग्लासेस बना लेते हैं और कुछ ये मुझे एक्चुअली यहाँ से हटाना पड़ेगा, बिल्कुल गंदा लग रहा है बिल्कुल मुंह पे। और।
आई थिंक इतने से काम हो जाएगा, 11 बहुत है। और मुझे ऊपर जाना है, सॉरी यहाँ से नहीं जा सकता है मैं, मुझे ये तोड़ना पड़ेगा और यहाँ से जाना पड़ेगा क्योंकि मुझे ये पूरा लावा उठाना है। अब मुझे इसको पूरा तोड़ना है, ये पूरा साफ करना है मुझे। ओके, ये मैंने साफ तो कर दिया है, बट इसको शिफ्ट भी करना पड़ेगा। कहाँ पे शिफ्ट करें ये मुझे समझ में नहीं आ रहा। थोड़ा सा एक जगह देखनी पड़ेगी, पीछे की तरफ थोड़ी सी जगह है, बट आई थिंक वो किसी पे क्लेम अगर होगा तो वहाँ पे लगा नहीं सकते इसको वापस से। और लावा मुझे बीच बीच में चाहिए, तो मुझे लग रहा है कि लावा के पास में ही मुझे इसको कहीं पे फिक्स कर देना चाहिए। उसके लिए पहले मुझे क्लेम चेक करना पड़ेगा। क्लेम बिल्कुल पास में है, इसलिए मैं डर्ट लगाने वाला था, बट, uh, नहीं, डर्ट को अभी रहने दो। अभी मुझे ये लगा लेने चाहिए यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे। इसके साथ मुझे कुछ ब्लॉक्स लगाने हैं, एक, और इसके ऊपर मुझे ये वाले ब्लॉक्स लगाने हैं, 1 2 3 एंड 4। और इसकी साइड में भी मुझे ये वाले साइड में, नहीं नहीं ये गलत लगा है, ये वाले साइड में और ये वाले साइड में लगाना था, ऐसे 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 और ऐसे। ये वाला बीच का जो है ना इसको वापस तोड़ना है, और सेम टू सेम मुझे यहाँ पे एक और यहाँ पे एक लगाना है। इसको तोड़ना है वापस, ये एक्स्ट्रा है। और जितना मेरा लावा है ना, 4 बकेट्स मुझे यहाँ पे लगाने हैं, 4 बकेट यहाँ पे आ चुके हैं, इसको मुझे वापस तोड़ना है। और यहाँ पे मुझे ड्रिप स्टोन प्लेस वापस करना पड़ेगा। वैसे एक गायब हो चुका है, 4 थे मेरे पास, सिर्फ 3 आए हैं, बाकी गायब हो गया है। और लावा जितना भी है ना इसको यहाँ पे रख देंगे, क्योंकि इसमें काम आ ही जाता है। लावा जितना भी हमारे पास होगा तो काम आ, आ जाएगा। और आयरन वगैरह जितना भी है, बकेट एक, एक बकेट मुझे चाहिए पानी के लिए, बाकी सारे चलो ये काफ़ी रहेगा।
और जितना भी इसमें इसमें कचरा वगैरह तो है नहीं कुछ, लावा जितना भी ऊपर होगा वो बीच बीच में इसमें चला जाएगा। फटाफट से मुझे ये वाली जगह खाली करनी पड़ेगी। लेवल 99 है मुझे मुझे कुछ बो चाहिए क्योंकि मेरे बो पे जो है ना सिर्फ पावर फाइव लगी है, इस पर फ्लेम है, अनब्रेकिंग थ्री है। अभी दो चीज़ें और लगानी है, जैसे इन्फिनिटी लगानी है और पंच टू भी लगाना है। देखते हैं किसी बुक पे अगर मिल जाता है तो काफ़ी अच्छी बात है। बट मैं ये कहाँ पे प्लेस करूँ, जो मेरा एन्चेंटिंग टेबल है इसको कहाँ पे लगाया जाए। ये खाली इधर लगा दो, जगह खाली है तो इसमें प्लेस कर देना चाहिए। बाद में मुझे ये भी हटाने हैं, वैसे गलत जगह पे लगे हैं, बट अभी के लिए इनको हटाना बहुत डिफ़िकल्ट है कि स्टोरेज नीचे है। अरे स्टोरेज नीचे भी तो है। चलो ऊपर जाना पड़ेगा मुझे यहाँ से। और ये जो आई थिंक मुझे यहाँ पे प्लेस करना चाहिए, यहाँ पे बढ़िया जगह है, कॉर्नर में आ ही जाएगा। अरे नहीं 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 नहीं, इसको यहाँ पे प्लेस नहीं करना था। One two three four five six seven eight nine ten, इतना ठीक है ना? इतना ठीक रहेगा। एक और है, यहाँ पे लगा देंगे। वैसे बिल्कुल और तरीके से लगा दिया मैंने, बट कोई नहीं, काम तो करेगा। आई होप लेवल थर्टी दे रहा है। मुझे कुछ बो बनाने पड़ेंगे जिसके लिए मुझे आ, कुछ स्टिक्स तो है मेरे पास, और स्टिक्स थोड़े से और चाहिए, और ये भी चाहिए स्ट्रिंग्स। ये बो भी काम है, आ जाएगी। नहीं नहीं, इस बो को रहने दें, न्यू वाले बोज बना लेते हैं। और मेरे पास स्टिक के नाम पे बहुत कम है, सिर्फ आठ है। वुड तो मुझे मिल जाएगा मुझे लगता है। इसको अगर हम इसके साथ आ गया, इसके साथ इसको नहीं, अभी भी हाफ लेवल पे है। वुड मिल गई है थोड़ी सी और, स्टिक्स बना ही लेंगे। और आ, मुझे लगता है बाहर भी कुछ, अभी रात होने वाली है, बहुत सारी मुझे ये चाहिए स्ट्रिंग। इससे सिर्फ तीन बो बन सकती है। चलो तीन बो बना के देख लेते हैं। आ, बो बना, ओके बो बनी हुई है, तीन तो बनी गई है। मुझे चाहिए होगा कुछ लैपिस, अगर मेरे पास होगा तो। लैपिस आई डोंट थिंक मेरे पास, ओके है थोड़े से, सिक्सटी फोर बहुत है, इतने से तो काम हो ही जाएगा।
आई डोंट थिंक अब यहाँ पे कुछ स्पॉन होगा क्योंकि लाइट सोर्स भी काफ़ी ठीक है और मुझे अभी इस पर ट्राई करना है। फ्लेम मिल रहा है, देखते हैं कि अनब्रेकिंग थ्री भी मिला है, पावर फोर भी मिल रहा है, बट मुझे जो चाहिए ओके इस पर मिला है सब कुछ, power four, punch two, flame, unbreaking three. अभी एक चीज़ और है, वो है मेंडिंग। तो मेंडिंग इसमें लग जाएगी अगर हम इन्फिनिटी ना लगाए तो। मुझे इन्फिनिटी भी चाहिए। और मुझे ना एक और चीज़ प्लेस करनी है यहाँ पे, वो ये है। यहाँ से मैंने अनचैंट करके देख लिया, अब यहाँ से अनचैंट करके देख लेते हैं कुछ अच्छा मिलता है या नहीं। फ्लेम मिल रहा है, खाली फ्लेम, पावर फोर, पावर फोर और फ्लेम। वो जो खाली फ्लेम था ना उसको हम डिसेंचेंट करके देख लेते हैं। पावर फोर और अनब्रेकिंग थ्री तो हर जगह पे मिल जाता है, और फ्लेम और अनब्रेकिंग भी मिल ही जाता है। ये मस्त वाली है, ये मेरे पास पहले से थी और ये वाली बहुत पावरफुल बन चुकी है। इस पर भी कुछ खास नहीं है। अब ये दोबारा से हम अनचैन करके देख लेते हैं। फ्लेम, अनब्रेकिंग, वही चीज़ें मिल रही है बार बार। इन्फिनिटी, यस, पंच टू के साथ। अब मैं चाहता हूँ कुछ को मैं मिक्स कर दूँ, जैसे मेरे पास ये पावर फोर वाली है ना, इसके साथ फ्लेम और अनब्रेकिंग है, बट मैं इसको पंच के साथ पंच टू और इन्फिनिटी लगा दूंगा। अब ये देखो भाई साहब, ये तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बन चुकी है, मतलब इसके सामने कोई बंदा टिक ही नहीं सकता। मेंडिंग तो इस पर नहीं लगेगी क्योंकि इस पर इन्फिनिटी लगी है। अगर मेंडिंग लगानी है फिर इन्फिनिटी हटानी पड़ेगी। और सेम टू सेम ना ये पंच है, बट इस पर इन्फिनिटी नहीं है, इसको मैं मेंडिंग वाली बना दूंगा। बट मेंडिंग वाली मैं नहीं, मेंडिंग वाले मुझे नहीं चाहिए क्योंकि मैं दोबारा से क्रिएट कर सकता हूँ। जैसे कि मेरे पास बहुत सारे बोज है तो मैं इनको बीच बीच में इनको अपग्रेड करता रहूँगा। अब अगर इसमें फ्लेम है, पावर फोर है, पंच टू है, अब इसमें मैं एक इन्फिनिटी लगा सकता हूँ और एक पावर फाइव बना दूंगा। इसमें पांच इंचैटमेंट्स है, इसमें चार है, तो इन्फिनिटी लगानी है। इन्फिनिटी मेरे पास अभी आई डोंट थिंक कि है। पंच टू, पंच टू और पंच टू अनब्रेकिंग के साथ। ये अनब्रेकिंग साथ जो है ना ये नहीं चाहिए मुझे। पंच टू पावर फोर के साथ इसको डिसेंचेंट करते हैं। सो, आपको ये वाला गेम प्ले वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।